हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Class 12 chapter 11 DUAL NATURE OF RADIATION AND MATTER के एक और सेशन में आप सबका स्वागत है। Today we are going to discuss DAVISSON GERMER experiment. DAVISSON GERMER experiment it is a historic experiment. Okay, इसने क्या प्रूव किया था? It proves that it proves that particle, specially कौन सा, electron, can behave like wave, can behave like wave. कैसे? बहुत सिंपल है। देखिए इसमें क्या है, यहाँ पर, अ, जो है जैसे मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ये लो टेंशन है, यहाँ पर लो वोल्टेज है, ठीक है, और उसको यहाँ पर हीट किया गया ये फिलामेंट को, ठीक है। ये जो फिलामेंट है हीट करने से यहाँ से कौन बाहर निकला, इलेक्ट्रॉन बाहर निकले, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन बाहर निकले और यहाँ पर हाई वोल्टेज है, ये कैसे है वोल्टेज बच्चों, हाई वोल्टेज, जिसमें से इसको पास किया गया, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन का बीम जो है वो क्या हो गया, एक्सेलरेटेड हो गया। क्यों? हाई वोल्टेज में से पास करोगे तो एक्सेलरेटेड हो जाएगा ना। हाँ, एक्सेलरेट होने के बाद वो निकल टारगेट पे स्ट्राइक हुआ। ओके, मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, वो वैसी प्रोसेस आपको लिखनी है। Electron gets emitted from heated filament F, okay, and it passed through the potential difference where <clears throat> it got accelerated. <coughs> Okay, then after it incidents on the nickel target, nickel target पे इंसिडेंट हुए and get, and get diffracted by nickel target at an angle theta. Okay, the targeted ele-, targeted electron is received by, sorry, diffracted electron is received by movable collector. ये जो कलेक्टर है ना वो ऐसे घूमेगा पूरा 360 डिग्री घूम सकता है। आप बोलोगे सर ये बीच में नहीं आएगा, नहीं, ऐसा अरेंजमेंट है, ठीक है, ये घूम सकता है। And then movable collector is connected to galvanometer. What galvanometer doing? It is measuring current. It is measuring current. ठीक है, it is measuring current. Current को मेजर किया। अब करंट जो है, करंट Proportional to intensity of electron, मतलब कि जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन आएंगे, ठीक है, इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, उतना ज़्यादा करंट देखने को मिलेगा। बच्चों आपको पता ही होना चाहिए I is equals to Q upon T is equals to N E upon T. So I is proportional to N, मतलब जितने ज़्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो गए उतना ज़्यादा करंट होगा। ओके, ऐसा एक्सपेरिमेंट किया गया। ये चैम्बर कैसी है बच्चों? वैक्यूम चैम्बर है। ऐसा कुछ हुआ कि इस निकल टारगेट के ऊपर लिक्विफाइड, लिक्विफाइड गैस गिरा। ऐसा एक्सपेरिमेंट चल रहा था तब इसके ऊपर क्या गिरा? लिक्विफाइड गैस इसके ऊपर, सॉरी, ठीक है। तो फिर, अ, डेविसन और जर्मर ने इसको हीट किया और फिर क्या किया? कूल किया। उसके बाद जो रिजल्ट्स मिले वो कुछ इस तरह थे। देखिए 44 वोल्ट पे इस तरह, देखो ये जो आने वाले हैं और ये है थीटा, ये क्या है बच्चों? थीटा, ठीक है। तो क्या दिखा कि 50 डिग्री पर स्पेशली बच्चों ये एंगल याद रखना, 50 डिग्री पर, और कितने वोल्टेज पर? 54 वोल्ट। बाकी सब वोल्टेज याद रखो ना रखो, ये याद रखना 50 डिग्री पर और 54 वोल्टेज पर ये जो मिला ये हाईएस्ट करंट मिला। कैसा मिला बच्चों? हाईएस्ट करंट, ठीक है। And this pattern is same as the X-ray, they obtain, they obtain diffraction pattern, diffraction pattern same as X-ray. बच्चों वो कॉम्पटन इफेक्ट में नहीं था कि एक्सरे किसी चार्ज पार्टिकल के पास आती है तो वहां से डिफ्रैक्ट हो जाती है, ठीक है। तो वैसा ही यहाँ पर देखने को मिला। ओके, कब? जब ये कूल और कर, कर दिया तब, हीट किया और कूल किया तब एक्सीडेंटली ऐसा हुआ, ठीक है ना बच्चों। तो यहाँ पर ये जो निकल टारगेट था वो किसमें कन्वर्ट हो चुका था? क्रिस्टल में। तो निकल क्रिस्टल के जो लेयर्स है उन्होंने इलेक्ट्रॉन को इस तरह डिफ्रेक्ट किए और वो किस तरह पैटर्न दिया गया? एक्सरे की तरह, ठीक है। और जो वेवलेंथ मेजर की गई बच्चों, वेवलेंथ जो है वो lambda is equals to H upon P is equals to H upon under root two M Q V is equals to H upon under root two M E V, ठीक है। अगर आप two mass of electron, charge on electron ऐसा सब कुछ रिप्लेस करते हो तो आपको आंसर ऐसा मिलेगा 1.227 अपॉन अंडर रूट we, ठीक है। एंगस्ट्रॉम में ये वैल्यू मिलने वाली है ये लैम्बडा की। तो ये सब वोल्टेज की वैल्यू और पुट करके आंसर जो मिला वो था 0.167 एंगस्ट्रॉम। कौन सी वैल्यू थी बच्चों?
सेवन एंगस्ट्रॉम। तो ये जो वैल्यू मिली, ठीक है ना बच्चों, ये जो वैल्यू मिली वो थियोरेटिकली भी मैटर वेव की इतनी वैल्यू मेजर की गई थी और यहाँ पर भी उतनी ही वैल्यू मिली। देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, थियोरेटिकली भी ऐसी मेजर की गई थी और प्रैक्टिकली भी ऐसी ही वैल्यू मिली। कितनी? 0.167। अच्छा सॉरी, ये एंगस्ट्रॉम नहीं बोलेंगे, ये 1.67 हो जाए, 0.167 नैनोमीटर, ठीक है। तो, अ, और यहाँ पर भी जो आपको आंसर मिलेगा, सॉरी ये मैंने गलती कर दी, ठीक है, नैनोमीटर में। तो ये जो वैल्यू मिली, ठीक है, वो थियोरेटिकल के साथ मैच हो रही थी डिफ्रैक्शन पैटर्न के साथ। तो इसका मतलब क्या हुआ, ऐसा हम बोल सकते हैं, देयरफॉर एक्सीडेंटली, मैं ये वर्ड लिखना चाहूंगा, accidentally it is proved that, it is proved that, उन्होंने पैटर्न देखी और पैटर्न एक्सरे जैसी मिल रही थी, तो एक्सरे पैटर्न में जो वैल्यू आनी चाहिए थी वही इसमें भी वैल्यू आई। तो क्या हुआ, accidentally it is proved that electron is behaving like a wave. Okay, मतलब कि particle, particle is behaving like a wave. तो डेविसन और जर्मर के इस एक्सपेरिमेंट ने प्रूव कर दिया कि पार्टिकल जो है वो किस तरह बिहेव कर सकता है बच्चों, वेव की तरह बिहेव कर सकता है, ठीक है। और इस एक्सपेरिमेंट और ये रिजल्ट को प्रूव करने की वजह से बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट का भी इन्वेंशन हो सका और बहुत सारे थियरी भी जो क्या थे कि पता नहीं चल रहा था कि इलेक्ट्रॉन पार्टिकल वेव किस तरह प्रूव किया जाए, वो प्रूव करने से इन दोनों को नोबेल प्राइज भी मिला। क्या मिला बच्चों? नोबेल प्राइज, ठीक है। ओके, तो ये था डेविसन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट। अब कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, क्या है देखिए। What is the de Broglie wavelength associated with an electron moving with speed 5.4 into 10 raised to 6 meter per second? कैसे सॉल्व करना है वो मैं आपको बोल दूंगा। Lambda is equals to h upon mv. H की वैल्यू 6.625 into 10 raised to minus 34. Okay, what is mass of electron? 9.1 into 10 raised to minus 31. Okay, और, अ, वेलोसिटी दी गई है हमें, कितनी दी गई है देखो, 5.4 into 10 raised to 6. Okay, अगर आप ये सॉल्व करते हो तो आपको जो वैल्यू मिलेगी बच्चों, वो जो वैल्यू होगी वो है 0.135 नैनोमीटर, ठीक है। And a ball of mass 150 gram. अच्छा, तो लेमड़ा इज इक्वल्स टू, ये पार्ट हो गया हमारा ए, ये part B, lambda is equals to H upon M V, तो एच की वैल्यू 6.625 into ten raise to minus thirty four, ठीक है। मास कितना दिया गया है, 150 ग्राम, तो 150 into ten raise to minus three kilogram में कन्वर्ट हो करना होगा। And moving with how much speed, 30। तो अगर इसकी आप अगर वैल्यू देखोगे, ठीक है, तो आपको आंसर मिलेगा 1.47 into ten raise to minus thirty four metre. कहने का मतलब क्या है, वेरी वेरी स्मॉल। इसीलिए जो ये बॉल है वो हमें वेव की तरह नहीं दिखता, जबकि इलेक्ट्रॉन वेव की तरह दिख रहा है, ठीक है। हाँ, तो ये वेव नेचर के जो थे ना, इसीलिए मैंने यहाँ पर ये एग्जाम्पल कवर किए हैं, ठीक है। आगे के एग्जाम्पल थोड़े बाकी है, वो नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। Okay, an electron and alpha particle, अच्छा एक इलेक्ट्रॉन है, दूसरा कौन है, alpha particle, and a proton have same kinetic energy. देखो, kinetic energy of electron equals to kinetic energy of alpha particle is equals to kinetic energy of proton. Which of these particle has the shortest de Broglie wavelength? बच्चों याद करो formula, lambda is equals to h upon p is equals to h upon under root two m k E. तो यहाँ पर मैं बोलूंगा क्या, here kinetic energy is same, therefore lambda proportional to 1 upon under root m. Okay, अब मैं ऐसा बोलता हूँ, mass of electron is much much less than mass of proton. Okay, and mass of alpha particle is equals to 4 times mass of proton. तो इसका मतलब क्या है कि सबसे हेवीएस्ट कौन है, मास ऑफ, सॉरी, अब सबसे हेवीएस्ट कौन है, अल्फा पार्टिकल। तो ये यहाँ पर देखिए ये इनवर्स प्रोपोर्शन है, इसलिए हम क्या बोल सकते हैं कि आ, क्या बोलेंगे, डी ब्रोगली वेवलेंथ, यहाँ से शुरू करता हूँ, डी ब्रॉय, ब्रॉय, ठीक है, de Broglie wavelength for alpha particle, for alpha particle is shortest, de Broglie wavelength for alpha particle is shortest, ठीक है। लॉन्गेस्ट किसके लिए, इलेक्ट्रॉन के लिए। इलेक्ट्रॉन का मास अभी थोड़ी देर पहले मैंने लिखा था, ये आपको पता भी होना चाहिए, 9.1 into ten raise to minus thirty one kilogram. Okay, और mass of proton 1.67 into ten raise to minus twenty seven kilogram. Okay, ठीक है, चलिए let's solve one more example. What is given? See, a particle is moving 3 times as fast as electron. So velocity of particle, ये particle है, ठीक है, is how much? 3 times velocity of electron. The ratio of de Broglie wavelength of particle to that of the electron is this. मतलब कि lambda particle upon lambda electron क्या दिया गया है बच्चों? 1.813 to 10 raised to minus 4. Calculate the particle's mass and identify the particle. हमें mass of particle calculate करना है बच्चों। Lambda is equals to क्या फॉर्मूला है? H upon M V, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि lambda particle upon lambda electron अगर करें तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ H upon mass of particle into velocity of particle multiply by mass of electron into velocity of electron into sorry upon h, okay, is equals to 1.813 into 10 raised to minus 4, ठीक है। अच्छा चलो h h cut हो गया, ठीक है। अभी मास ऑफ इलेक्ट्रॉन की जो वैल्यू है वो कितनी है बच्चों? 9.1 into 10 power minus 31। Velocity of electron को वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन ही रहने देता हूँ। मास ऑफ पार्टिकल तो पता नहीं है। अभी वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल क्या है? 3 V, and what is this? 1.813 into 10 raised to minus 4, okay. तो देखिए यहाँ पर V E V E भी कैंसिल हो गया। समझ में आ रहा है अच्छी तरीके से आपको? हाँ, so what is the mass of particle? Mass of particle अगर पता करें तो 9.1 into 10 power minus 31 divided by 3 divided by 1.813 into 10 raised to minus 4, okay. चलो अगर ये अगर आपको पता करना है, ठीक है, आप अगर वैल्यू रिप्लेस करते हो then you will get answer as 1.67 into 10 raised to minus 27 kilogram. ये किसका मास है? ये है प्रोटॉन का मास। किसका है? प्रोटॉन, या तो न्यूट्रॉन भी बोल सकते हो, ठीक है, न्यूट्रॉन का भी नियरली उतना ही मास है, ठीक है। So the particle can be either proton और it can be neutron. What is the de Broglie wavelength associated with an electron accelerated through potential difference of 100 volt? बहुत सिंपल बच्चों, lambda is equals to h upon p is equals to h upon under root two m E V. तो हमने एक फॉर्मूला अभी अभी देखा 1.227 upon under root V, और आंसर किसमें मिलेगा आपको, नैनोमीटर में। तो 1.227 अपॉन अंडर रूट क्या कर दो, 100 नैनोमीटर। अंडर रूट 100 क्या होता है बच्चों, अंडर रूट 100 10 होता है, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, 0.1227 नैनोमीटर। तो इसको 7 को अगर हम ऐसा करें तो आंसर क्या मिलेगा, 0.123 नैनोमीटर, ठीक है। ओके, तो चलिए बच्चों आज के लिए इतना ही, and in the next session we are going to solve many examples. Okay, thank you and नमस्कार।